अब आपको यहां पर आज की इस वीडियो में कवर करने जा रहा हूँ कुछ इंपॉर्टे नुज को तो वीडियो का आपसे दिंडर्सिंग होने वाली है वीडियो को लाज तक दिखते रहे हैं इसके जात अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजेगा बात करों आप से सबसे पहली न्यूस के बारे हम सबसे पहली जो न्यूस है फिलाल यहाँ पर निकल कर आती है यहाँ पर का जा रहा है कि जो Moto Edge 20 Fusion स्मार्टफून है यह आपको Demensity 800U प्रोसेसर के साथ में देखने को मिलेगा और इसकी जो प्राइज है इंडिया में वो यहाँ यहाँ पर 21,900 इंडिया पर होने वाली है तो यह पूरी प्राइजिंग है जो कि यहाँ पर निकल कर आई है Moto S20 और Moto S20 Fusion स्मार्टफून के लिए जो कि यहाँ पर इंडिया में लॉंच होने वाले आपको यह प्राइज कैसी लगी आपके हिसाब से प्राइज है या विर ओवर प्राइज है मुझे तो ओवर प्राइ जो कि इंडियन वारियंट है वो यहाँ पर IMEI database पर online certified हो गया है जिससे इसका जो launch हो यहाँ पर confirm हो जाता है कहा जाला कि यहाँ पर Redmi Note 11 स्मार्टफून हो सकता है देखने आखिर एक्चुल में यह smartphone किस नाम से इंडिया में निकल करके आता है दोस्तों अगली जो news है फिला इंडिया में दो और नया स्मार्टफून आने वाले हैं Mediatek Dimensity 810 processor के साथ में Realme 8S तो आ रहा है जो कि पहला स्मार्टफून होगा Dimensity 810 पे उसके बाद में इंडिया में दो और नया स्मार्टफून लांच होने वाले है जिनमें आपको Dimensity 810 का processor देखने के लिए मिल जाएग स्मार्टफून में अपने दो नया स्मार्टफून को इंडिया में रिवील कर सकती है अब हो सकता है कि Redmi Note 13 स्रीज के अंदर ही ये स्मार्टफून लांच किया जाए और हो सकता है कि वहीं जो स्मार्टफून हो Poco M4 वगर के नाम से Poco M4 Pro वगर के नाम से आपको यहाँ पर फिलाल यहाँ पर नीगल करती है शामसें के तरफ से आज सामसंग गेलक्सी ए-12 स्मार्टफून का एक नया वाइरेंट इंडिया में लांच कर दिया गया है और अलग प्रोसेसर के साथ में यह स्मार्टफून लांच किया गया है यहां पर इसे स्मार्टफून में आपको Waterdrop notch display DN के साथ में display दी गई है, 6.5 इंचेस की TFT LCD display panel देखने के लिए मिलती है, जो कि यहाँ पर HD plus resolution के साथ में देखने के लिए मिलती है, Exynos का 850 16 processor दिया गया है, उसके साथ में 48 megapixel का quad camera है, 8 megapixel का front facing camera, selfie के लिए दिया गया है, 5000 image की battery है, 15 watt का charger है, micro SD card, USB port और यहाँ पर 3.5M audio jack भी देखने को मिलता है, जो 4GB RAM, 14GB storage variant है, इसकी जो price है वो 14,000 रुपए है, और यहाँ पर जो 6GB RAM, 18GB storage variant है, इसकी जो price है वो 16,000 रुपए है, आपका क्या हो करने इसके बारे में, अपना opinion मुझे comment box और comment करके बताईएगा, दोस्तों बात करूँ आपसे पर अगली news के बारे में, अगली news है फिलहाल यहाँ पर निकलने क्याती है, smartphone की price drop को लेकर के, दोस्तों यहाँ पर flip card पे sale तो खतम हो चुकी है, लेकिन अभी भी काफी सारे ऐसे smartphone है, जिनको अगर आप यहाँ पर purchase करते time, SBI का card यूज करते हैं, तो आपको धाई हजार रुपए तक का जो discount है, वो इन smartphone पर देखने के लिए मिल रहा है, पहला जो smartphone है, वो है Mi 10T, यह से smartphone पे आपको SBI का card यूज करने पे, धाई हजार रुपए का instant discount देखने के लिए मिल रहा है, और यहाँ पर आपको price cut वगर भी देखने को मिल रहा है, तो आप इसे smartphone को काफी अच्छी price point पर खरीज सकते हैं, इसके साथ में OPPO A53 S5G smartphone पे भी आपको discount देखने के लिए मिल रहा है, यहाँ पर SBI का card यूज करने पे, आपको 2000 रुपए का instant discount है वो देखने को मिल रहा है, तो आप इन smartphone को काफी सस्ते दाम पे खरीज सकते हैं, अगर आपको लेना होगा, दोस्तों बात करूँ आपसे अपर अगली news के बारे में, अगली जो news है फिलहाल यहाँ पर निकल के एक processor को ले करके, दोस्तों यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो Qualcomm Snapdragon 898 का processor आने वाला, जो कि Qualcomm Snapdragon 888 का upgraded version होगा, और दोस्तों कहा जा रहा है कि Samsung के 4NM process का यूज करके, इस processor की 20% जादे जो performance है उसको increase किया जा सकता है, तो यह कुछ detail है, आपका क्या opinion है इसके बारे में, अपना opinion मुझे comment box में comment करके बताईएगा, बात करूँ आपसे अपर अगली news के बारे में, अगली जो news है फिलहाल यहाँ पर निकल करती है Tata की तरफ से, दूस्तो कुछ ताम पहले मैंने आपको inform किया था कि Tata भी यहाँ पर Indian 5G telecom company में interested है, यह यहाँ पर telecom company में फिर से यहाँ पर come back कर सकते हैं यह लोग और यहाँ पर 5G network भी provide कर सकते हैं, अब दूस्तों यहाँ पर फिर से एक नई डीटेल आ चुकी है, अब यहाँ पर टाटा वाले हैं, वो प्रोसेसर बनाने में भी interested है, टाटा जल्दी ही यहाँ पर प्रोसेसर वगर में भी investment करने वाली है, और यहाँ पर टाटा के जो प्रोसेसर होंगे, वो खुझ से इंडिया में ही बनाए जाएंगे, made in इंडिया प्रोसेसर होंगे, अभी तक कोई भी ऐसी company नहीं है, जो कि इंडिया की हो और यहाँ पर वो प्रोसेसर को यूज बनाती हो, प्रोसेसर का यूज करने के लिए जितने भी इंडियन स्मार्टफून कमपनिया है उनको भी दूसरी कंट्री का की हेल्प लेनी पड़ती है लेकिन अब यहाँ पर टाटा प्रोसेसर में भी इंटरेस्टेड है और वो लोग इंवेस्टमेंट करने वाले जिसके बाद में आपको टाटा के जो प्रोसेसर होंगे वो इंडिया आप देखने को मिल जाएंगे और सुनने में आ रहा है कि टाटा जो है वो 5G SOC पे भी काम कर सकती है अब दोसरे इससे भी कहा जाना है कि अगर यहाँ पर टाटा 5G प्रोसेसर को लेकर के आती है तो ऐसे कुछ लिटेल है अगर यहाँ पर टाटा के प्रोसेसर पे माइक्रोमेक्स और लावा के 5G स्मार्टफून आते हैं तो यह स्मार्टफून कहलाएंगे 100% टूली मेड इन इंडिया स्मार्टफून तो टाटा भी अब यहाँ पर प्रोसेसर बनाना स्टार्ट करने वाली है आपका क्या ऊपिरेंड टाटा के बारे में जरूर से अपना ऊपिरेंड बुछे कामेंट करके बताईएगा दोस्तों बात करूँ आपसे अपर अगली नियुस के बारे में अच्छे package के साथ में हमें यहाँ पर देखने को मिलने वाले यानि features काफी अच्छे होने वाले हैं और यह दावा किया जा रहा है यहाँ पर कि अगले महीने जो realme 9 series के smartphone है वो यहाँ पर इंडिया में launch कर दिया जाएंगे तो देखते हैं किर क्या होता है वैसे chances बन रहें कि अगले महीने आपको जो realme 9 series के smartphone है वो इंडिया में देखने को मिलने ही वाले हैं तो फाइनली यह थी कुछ इटेल आपके लिए तो फाइनली यह थी कुछ इन पॉंटी निव्स आपके लिए अब आपका क्या कहना है इन सभीजियों के बारे में जरूर से अपना opinion वुशे comment box करके बताईएगा अब दोसरों इस वीडियो में अगर आपको यह वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करिएगा इसके साथ अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को भी अभी किया भी subscribe करेंगा अचल को वीडियो भी काई अचल वीडियो बनी